हेलो फैमिली, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में हम trading strategy में जो harmonic patterns होते हैं उसके एक पैटर्न को हम सीखेंगे जो कि है bat pattern. Bat pattern भी अब दो तरह के होते हैं, एक bullish bat pattern होता है और एक बेयरिश bat pattern होता है। आज की वीडियो में हम bullish bat pattern सीखेंगे, उसके रूल्स देखेंगे, उसका रिवर्सल जोन देखेंगे और टेक profits उसके क्या होने चाहिए वो हम देखेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, स्क्रीन की तरफ चलने से पहले मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसे सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को मेरी लाइक कर दें और उन्हें शेयर कर दें। चलते हैं स्क्रीन की तरफ और देखते हैं bullish bat pattern किस तरह से बनता है। तो bullish bat pattern के लिए कुछ रूल्स होते हैं। उस रूल में सबसे पहला रूल जो है, आपको क्या करना है, आपको एक एंकर लेग, नॉर्मल सा लेग आपको फाइंड करना है। ये मैंने एक्स टू ए एक लेग फाइंड कर लिया, ठीक है। X to A leg find करने के बाद आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को यूज करना है, जो मुझे यहाँ से मिल जाएगा। ये मेरा फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल है। इसको यूज करते हुए मुझे क्या करना है कि मैंने एक्स पे इसको रखा, ए तक मैं उसको लेके जाऊंगा। अब मैं उसको ए तक लेके गया। अब मुझे इसको यूज करते हुए ए टू बी लेग बनाना है। इसको यूज करते हुए कैसे बनाएंगे, ए टू बी लेग बनाने का रूल है, वो रूल ये है कि जो आपका बी लेग होगा वो 0.382 के लेवल को तो क्रॉस करेगा, लेकिन 0.618 के लेवल को एक्सीड नहीं कर सकता। क्या बात हुई, 0.382 को क्रॉस करेगा बट 0.618 का जो लेवल होगा उसे वो एक्सीड नहीं करेगा। तो ए टू बी लेग बनाते हैं। ए लेग मेरा यहां से आएगा और ये बी लेग मेरा यहां तक जाएगा। मैं इसको यहां तक लेके चला जाता हूँ, doesn't matter. X to A बन गया, ए टू बी बन गया। अब मुझे क्या करना है, मुझे बी टू सी लेग बनाना है। बी टू सी लेग बनाने के लिए मैं दोबारा से फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को यूज करूंगा, इसको रिमूव करूंगा, यहाँ से सेलेक्ट किया। अब मुझे फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को ए पे रखना है और उसे मैं बी तक लेके जाऊंगा। मैं इसको बी तक लेकर आया तो अब मेरे पास क्या रूल है, अब मेरे पास ये रूल है जो बी टू सी लेग होगा उसमें ये जो लेग है वो 0.382 तो क्रॉस करेगा बट 0.886 के लेवल को एक्सीड नहीं करेगा। तो कैसे बनेगा ये, ऐसे बनेगा। यहाँ पे मैंने एक लाइन सेलेक्ट की, यहाँ पे मैं आया, इस पॉइंट से मैंने लाइन बनाई और मैं उसको यहाँ तक लेके जाऊंगा 0.786 तक। 0.886 तक भी लेके जा सकता हूँ बट उससे एक्सीड अगर मैं करूंगा तो मेरा पैटर्न इनवैलिड हो जाएगा। 0.786 तक मैंने बना दी है। अब मेरा आखिरी लेग रह गया है, उसको बनाने के लिए मैं क्या करूंगा, उसको बनाने के लिए मैं दोबारा से फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को ये वाले को डिलीट करूंगा, एक नया टूल सेलेक्ट करूंगा। टूल सेलेक्ट करने के बाद मैं जो अपना एंकर लेग जो था मेरा एक्स टू है, फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को मैं वहीं पे ही प्लेस करूंगा फ्रॉम एक्स टू ए। जो मेरा लास्ट लेग है that is C to D, उसका जो डी पॉइंट होगा वो 0.886 पे शार्प रुकना चाहिए। इसमें एक टेक्निकल चीज है, वो क्या है कि भाई जो ये bat pattern है वो हमें पता है कि भाई bullish bat pattern है, हमें पता है। अगर हमें पता है तो ये फिर साथ ही साथ और किन को पता है? अगर हमें पता है तो फिर ये जो इन्वेस्टर्स हैं, जो ये एक्सचेंजेस हैं, उन्हें भी पता है। तो उन्हें भी पता है तो वो क्या करते हैं, वो थोड़ा सा खेलते हैं। वो क्या खेलते हैं कि भाई वो कैंडल क्लोज कर देंगे, कैंडल के बाद एक लंबी सी विक दे देंगे। अगर लोगों ने bat pattern वैलिड हुआ जहाँ पे जहाँ पे 0.886 का लेवल था, उससे बिल्कुल नीचे अगर स्टॉप लॉस लगाया होगा ना, तो फिर सारी लिक्विडेशन वो लोग खा जाएंगे। तो लोगों को क्या करना चाहिए कि स्टॉप लॉस जब थोड़ा सा दूर वो सेट कर लें, सही है, 0.88 का लेवल है उससे थोड़ा सा दूर अपना स्टॉप लॉस सेट करें, लेकिन वो रिवर्सल जोन होता है। Bat pattern की एक्यूरेसी काफी अच्छी है। तो रिवर्सल जोन आपका क्या होगा, मैंने यहाँ पे क्या एक्स टू ए, मैंने इसका फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को मैंने लगा दिया। अब जो मेरा रिवर्सल जोन होगा, जो मेरा डी लेग है, डी लेग कहाँ तक जाएगा, शार्प 0.886 तक। सही हो गया। अब जो मेरी ये पोजीशन होगी, मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैं इस जगह को, इस पूरी जगह को मैं अपना रिवर्सल जोन कहूंगा। इसमें कैंडल यहाँ पे क्लोज होनी चाहिए, कैंडल नीचे नहीं जानी चाहिए। अगर मेरी कैंडल नीचे जा रही है तो फिर तो 110% मेरा जो पैटर्न है वो इनवैलिड हो गया है। इसके नीचे विक जा सकती है, ठीक है, कैंडल नहीं जा सकती। तो इसीलिए क्योंकि विक जा सकती है, एक मार्जिन है, तो आपका अपना जो स्टॉप लॉस है, स्टॉप लॉस आप थोड़ा सा मार्जिन देके यहाँ पे सेट कर लें, ठीक है, ताकि अगर विक भी जा रही है तो फिर आपको मसला नहीं है, आपका जो है रिवर्सल जोन बन जाएगा, आपके टेक प्रॉफिट जो है वो आ जाएंगे, आप प्रॉफिट कमा लेंगे। इसके टेक प्रॉफिट्स देखने के लिए हमें क्या करना है, टेक प्रॉफिट्स के लिए हम एक्स टू ए लेग बनाएंगे और टेक प्रॉफिट्स हम किस तरह से लेंगे ये देखें। ये मेरा पहला होगा 0.786, 0.618 सेकंड और 0.5 थर्ड। इससे ऊपर जा रहा है तो ठीक है, लेकिन लालच नहीं करनी, ग्रीड नहीं करनी, क्रिप्टो है भाई, फ्लक्चुएशंस बहुत होती हैं। अगर टेक प्रॉफिट 2 पे ही आपका पेट भर रहा है तो फिर यहीं पे पेट भरें और अपनी ट्रेड को यहीं पे क्लोज कर दें, ज़्यादा की लालच नहीं रखनी है हमने। अभी आपको समझ आया होगा, बिल्कुल ही आसान से मैंने बना के दिखाई है। इसी सेम चीज़ को हम क्या करेंगे, इसी सेम चीज़ को हम चार्ट पे देखते हैं। तो आए चार्ट पे चलते हैं। ये BTC का चार्ट है, इस पर आप देखें, सबसे पहले आपको क्या करना है, एक्स टू ए लेग आपने फाइंड करना है। यहाँ पे मैं आया, ये मेरा एक्स पॉइंट हो गया, मुझे ये ए लेग, ठीक है, एक्स टू ए लेग मुझे मिल गया। अब मुझे फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल की तरफ जाना है। मैं यहाँ पे आया, मैंने इधर ए पे रखा, फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को मैं यहाँ पे आया, मैंने एक्स पे रखा, एक्स पे मैं लेके जाऊंगा ए तक, ठीक हो गया। ए पे मैं इसको लेके गया। अब मुझे देखना है कि भाई जो मुझे ए टू बी लेग बनाना है उसका रूल क्या है कि वो 0.382 तो क्रॉस करेगा मगर वो 0.618 को एक्सीड नहीं करेगा। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, इधर मैं देखता हूँ तो ये देखो ये मेरा लेग है, यहाँ पे ये जो विक जा रही है 0.618 को क्रॉस नहीं कर रही है, तो बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है, कोई मसला नहीं है। फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को मैं यहाँ से रिमूव करूंगा, मैं उसको दोबारा सेलेक्ट करूंगा, फिर मैं यहाँ से उसको बनाऊंगा। फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को मैं अपने ए पे लेके आऊंगा और बी तक लेके जाऊंगा। ए टू बी मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को मैंने बना लिया। अब मुझे क्या करना है, सी लेग फाइंड करने के लिए जो मेरी कैंडल होगी वो क्या होगी भाई, वो 0.886 पे नहीं जाएगी, 0.382 को वो क्रॉस करेगी। तो यहाँ पे आप देखें, मैं इस पॉइंट से अगर जाता हूँ, ये मेरा बी पॉइंट है, बी टू सी मुझे जाना है, तो मेरा बी पॉइंट ये रहा। सी पे जाने के लिए मेरी ये फिक देखें, ये क्लोज हो रही है यहाँ पे। अब मुझे देखें 0.886 का लेवल ये है, इसने इसको एक्सीड नहीं किया, लेकिन three three zero point three eight two को एक्सीड कर दिया, तो बिल्कुल वैलिड पैटर्न है ये। अब मैं दोबारा से फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को यहाँ से रिमूव करूंगा और एक नया टूल सेलेक्ट करूंगा। इसको मैं दोबारा से एक्स टू ए तक लेके जाऊंगा और जो मेरा थर्ड लेग जो डी लेग बनेगा उसको क्लोज कहाँ होना है, 0.886 पे। तो आप यहाँ पे देखें, ये मैं आया 0.886, ठीक है, मीट हो गया ये। अब यहाँ से मैंने आपको बताया मेरा रिवर्सल जोन जो है, मैं इसको ये कह दूंगा मेरा रिवर्सल जोन हो गया। अगर मैं इस पे देखूं तो मैं अपना स्टॉप लॉस कहाँ सेट करता, मैं अपना स्टॉप लॉस में करता इधर एक मार्जिन देके मैं अपना स्टॉप लॉस सेट करता, जैसे मैंने आपको एग्जांपल में बताया था। यहाँ पे मैं अपना स्टॉप लॉस सेट करता। अब बात आती है मेरे टेक प्रॉफिट्स की, तो अब बात आती है मेरे टेक प्रॉफिट्स की। तो टेक प्रॉफिट्स को आपने क्या करना है, टेक प्रॉफिट्स आपके क्या होंगे, एक्स टू ए लेग ही आपको यूं ही फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को बना के चलना है। आपके जो प्रॉफिट्स के लेवल होंगे वो होंगे यहाँ पे 0.786 पहला, 0.618 दूसरा, 0.5 तीसरा। अब आप यहाँ देखें, यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां सारे मीट हो गए। ये एक्यूरेसी है, bat pattern जो है काफी एक्यूरेट होता है। अगर वो कंप्लीट कहीं बन रहा है तो विक्स वगैरह को छोड़ के, इतने गैप को छोड़ के, ये जो रिवर्सल जोन है, इतने रिवर्सल जोन पे रखते हुए आपको ट्रेड लेनी चाहिए। स्टॉप लॉस अपना एक मार्जिन से सेट करना चाहिए। अगर ये bat pattern वैलिड हो जाता है तो आपके प्रॉफिट्स आपको गारंटीड मिलते हैं। बस आपने लालच नहीं करनी। प्रॉफिट 2 पे, लेवल 2 पे अगर आपका पेट भर रहा है तो वहीं पे ट्रेड को क्लोज करें और आगे बढ़ते जाएं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा, मेरे चैनल को अच्छे सब्सक्राइबर्स वाले ग्रुप में लेकर आ जाएं। और इसी तरह की वीडियोस आती रहेंगी, इसी तरह एजुकेशन वीडियोस भी आती रहेंगी, इंटरटेनमेंट वीडियोस भी आती रहेंगी। हो सकता है कभी व्लॉग्स भी आ जाएं, कभी स्टोरी आ जाए, कुछ भी आ जाए। मैंने एक चैनल जो बनाया है, मैंने मिक्स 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 चैनल बनाया, मैं इसमें सब कुछ डालूंगा क्योंकि मुझे ये काम करते हुए मजा आ रहा है। जिस चीज़ में मेरा इंटरेस्ट होगा तो मैं और अच्छे से आपको मैं सिखा सकूंगा और आपको और अच्छे से एंटरटेन कर सकूंगा। उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो समझ में आई होगी। फिलहाल के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।